आज के आधुनिक समय में सोशल मीडिया की चर्चा हर तरफ है और इस सोशल मीडिया के ज़माने में आप रातों रात स्टार भी बन सकते हैं। सोशल मीडिया आपको रातों रात कहां से कहां पहुंचा दे ये कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही कुछ हुआ khan sir के साथ। आजकल ये नाम काफी चर्चा में है, हर तरफ khan sir के नाम को लेकर कंफ्यूजन बना हुआ है। क्या khan sir का नाम faizal khan है या फिर khan sir का असली नाम Amit Singh है? नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश में कोरोना का कहर अब भी बरकरार है, लेकिन आजकल लोगों के मन में एक चीज जानने को लेकर काफी उत्सुकता बनी हुई है और वो khan sir का असली नाम है। जी हाँ, जीएस वाले khan sir, उनके असली नाम और पहचान को लेकर बवाल मचा हुआ है। कई लोग लिख रहे हैं कि वो Amit Singh है, उन पर Islamophobic होने का आरोप लग रहा है। वहीं कई लोग ऐसे भी हैं जो उनको सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं। इस विवाद पर अब khan sir ने भी सफाई दी है। 30 मिनट के वीडियो में उन्होंने नाम को लेकर तमाम बातें कही, तमाम उदाहरण दिए। वीडियो में उन्होंने कई बातों पर सफाई भी पेश की है, लेकिन नाम फिर भी नहीं बताया। 26 मई को अपलोड हुए इस वीडियो को अब तक 7 मिलियन से ज्यादा लोग देख चुके हैं, पर 30 मिनट का ये वीडियो असल में एक बड़ा लोगों के लिए धोखा ही निकला, क्योंकि इसमें भी khan sir ने अपना असली नाम तो बताया ही नहीं। बोले कि अब ये मिलियन डॉलर वाला सवाल बन गया है, ऐसे ही नाम नहीं बताएंगे। फिर बोले बाद में बताएंगे जब मामला ठंडा हो जाएगा।
ये रैली में ये बेचारा बचवा है, इसको क्या पता है कि राजदूत क्या चीज़ होता है, कोई पता नहीं है। लेकिन फ्रांस के राजदूत को बाहर ले जाए गए हम। ये देखिए इसको, इसको आपको कुछ पता नहीं है।
चलिए अब आपको पहले ये बता देते हैं कि आखिर ये विवाद शुरू कहां से हुआ, कैसे शुरू हुआ विवाद। ये विवाद तब शुरू हुआ जब khan sir पाकिस्तान और फ्रांस के मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। वो बता रहे थे कि पाकिस्तान में फ्रांस के राजदूत को मुल्क से वापस भेजने के लिए जमकर प्रोटेस्ट चल रहे हैं और इन प्रोटेस्ट में बच्चे भी हिस्सा ले रहे हैं। प्रोटेस्ट में बच्चों के हिस्सा लेने पर khan sir ने कहा था कि इन रैलियों में बच्चे भी शामिल हैं, अब इनको क्या पता कि राजदूत क्या होता है। बच्चों को सलाह देते हुए khan sir कह रहे हैं कि बाबू लोग, तुम लोग पढ़ लो, अब्बा के कहने पर मत आओ, अब्बा तो पंचर लगा रहे हैं, ऐसा ही तुम लोग भी बड़े होकर पंचर लगाओगे क्या? khan sir आगे कहते हैं लेकिन क्या नहीं कीजिएगा, 18-19 पैदा होंगे तो किस काम में आएंगे, कोई बर्तन धोएगा, कोई बकरी काटेगा, कोई पंचर बनाएगा। khan sir की इन्हीं बातों की वजह से वो ट्रोल होने लगे, लोग उन पर तरह-तरह के आरोप लगाने लगे। एक यूजर ने तो khan sir को कंगना रनौत का मेल वर्जन तक करार दे दिया। लोगों ने इन्हें संघी और Islamophobic भी बता दिया।
राखी बांधने वाली तस्वीरें वायरल, हिंदू बता रहे हैं लोग। इंटरनेट मीडिया पर आजकल khan sir की कुछ ऐसी तस्वीरें वायरल हो रही हैं जिसमें वो हाथों में राखी बांधे और तिलक लगाए नजर आ रहे हैं। इन तस्वीरों के जरिए बताने की कोशिश हो रही है कि khan sir मुसलमान नहीं बल्कि हिंदू हैं। ऐसा दावा करने वालों का ये भी कहना है कि इसी वजह से उन्होंने फिलिस्तीन विरोधी टिप्पणी की है। khan sir का ही एक पुराना वीडियो शेयर करते हुए दावा किया गया है कि उनका असली नाम Amit Singh है। इस वीडियो में khan sir खुद कह रहे हैं कि ये नाम उनको कोचिंग की दुनिया में आने के बाद मिला। कैसे पड़ा नाम khan sir? एक वीडियो में khan sir ये कहते दिख रहे हैं कि किसी कोचिंग में नौकरी ज्वाइन करते वक्त उनकी क्षमता को देखकर संचालकों ने उनका नाम ही बदल दिया ताकि कहीं उनसे प्रभावित होकर बच्चे उनके पीछे ना भाग जाएं। इसी तरह उन्हें khan sir नाम मिला। एक जगह वो ये कहते भी दिख रहे हैं कि बैंक के कागजात में उनका नाम अमित है। हालांकि एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि उन्होंने अपना पूरा नाम कभी नहीं बताया, लोग उन्हें अलग-अलग नामों से बुलाते हैं और इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। khan sir के इर्द गिर्द एक मिस्ट्री तो बनी हुई है, इसके बारे में ज्यादा जानकारियां इतनी आसानी से उपलब्ध नहीं है। उनके YouTube चैनल पर जो परिचय दिया हुआ है उसमें भी नाम में सिर्फ khan sir लिखा है। पटना का पता दर्ज है, दो फोन नंबर दर्ज है। जो जानकारियां पब्लिक फोरम में उपलब्ध हैं वो ये कहती हैं कि उनका पूरा नाम faizal khan है। गोरखपुर यूपी में पैदा हुए, एनडीए ज्वाइन करना चाहते थे, फिजिकल क्लियर नहीं हुआ तो लोगों को पढ़ाने के लिए यूट्यूब चैनल शुरू कर दिया, जो उनके पढ़ाने के अच्छे अंदाज और अच्छे रिसर्च के चलते जमकर हिट हुआ। फिलहाल पटना में रहते हैं और एक लंबी चौड़ी टीम khan sir के वीडियो प्रोडक्शन और रिसर्च के लिए काम भी करती है। खैर, khan sir हिंदू हो या मुसलमान हो, इस पर चर्चा होनी ही नहीं चाहिए। हमारे देश में क्यों लोग धर्म जाति के नाम पर इंसान को एक घेरे में खड़ा कर देते हैं? khan sir जब बच्चों को पढ़ाने का काम कर रहे हैं तो फिर क्यों उन्हें धर्म जाति को लेकर विवादों में घसीटा जा रहा है? खैर, khan sir अपने नाम को लेकर कब खुलासा करेंगे, ये देखने वाली बात है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए news world India.